जेहिं दोस्तों स्वागत है आपके अपके अपने यूटूब चैनल रेलवे तक में तो दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं भारती रेलवे में जो GDC एक्जाम होता है उसमें किस प्रकार के कॉश्चन्स पूछे जाते हैं तो जैसे कि आप सभी यहाँ प CCTC यानि की जो Senior Ticket Clerk होते हैं उसका यह एक्जाम है तो बने रही है वीडियो के लाश्ट तक और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब रेलवे तक क्योंकि यह आपके लिए तो फ्री है लेकिन इससे हमें बहुत हिल्फ हो जाती है तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं सक्सक् F-PT का मुख्यालए है यानि कि संस्तान है वह है तञजावुर में इस्तित हैuci तणजावुर आपको पता होगा कि यह है तमिल नाडू में इस्तित है यहाँपर केनिडरेट ने नोट अटेंप्ट किया है तो यह सेकिन कॉट्चेन्स का अंसर तेसरा कोस्चिन से पैंसन निधी बिन्यायमक और विकास फ्राधिकरन का मुख्याले कहां इस्तित है तो इस प्रकार के कि वो कॉस्चिन पूछे जाते हैं वह नई दिल्ली में इस्तित है यहां पर केंडिडेट का फर्स्ट आंसर राइड है नेक्ट कोस्चिन है दोजार बी कोविड नाइटिन चुस किया है जबकि इसका राइट आंसर की बात कि रहें तो इसका राइट आंसर मुग का कैंसर होगा नेक्स्ट कोशन यहां पर मैट्स का है जिसमें यदी 80 मीटर उची मिनार से किसी बस्तू का अब नवन कॉण 45 डिग्री है अब नवन कोड और उन्य 45 डिग्री दिया है तो यहां पर आपको पता ही होगा कि चक्रित समकौन तरिभूज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है जिसमें कि यहां पर यह समकौन तरिभूज है तो 90 डिग्री यह होगा वाकि 45 डिग्री यह होगा तो इस पर कापर उचाई की बात की जाए ज कौन 45 डिग्री हैं तो यहाँ पर राइट आंसर 80 मिनिटर होगा नेक्स्ट कोश्चन से साइमन कमिशन की नियुक्ति के कारेकाल में की गई थी तो यहाँ पर केंडिडेट ने लौर्ड एर्विन ना राइट आंसर चूस किया है तो आप सभी को पता ही होगा कि साइमन कमिशन जब आया था उस समय भारत में जो कारेकाल चल रहा था वहलाड इर्विन के चल रहा था नेक्स्ट कोश्चन से हैं निमली खित्में से कौन सा भिन ने सबसे छोटा है यहाँ और फाइब से सेवन नहीं जाएगा तो यहाँ पर ऐसे करेंगे पॉइंट लगाएंगे यहाँ पर 50 हो जाएगा सेवन से सेवन टाइमस कट जाएगा फॉर्टी नाइन बचेगा इसके बाद यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर त्री टाइमस केंसिल होने के बाद 3.5 यह आ जाएगा तो यहाँ पर हमसे सबसे छोटा भिन पूच्छा है तो आप आपको दिखी रहा होगा कि 5 अकॉन सेवन है वह सबसे छोटा है जिसमें की पॉइंट सेवन आंसर आ रहा है आई होप आपको समझ में आया होगा नेक्स्ट पोस्टेंस यहाँ पर रीजनिंग से जिसमें की एक कथन दिया गया है यदि तुमने मुझे परेशान किया तो मै तो मैं थपड मारूंगा एक पिता अपने बच्चे को चेताब नहीं देता है तो यहाँ पर यह कथन को आप समझना है जिसमें कि अगर आप मान के चली आपके पिता ने कहा यदि तुमने मुझे परेशान किया तो मैं तो मैं थपड मारूंगा तो यहाँ पर निसकर्स के उनकुन से निकाले जा सकते हैं तो यहां पर बोला जा रहाए सभी बछ्चे मूल रूप से सरारती होते हैं बच्चा उसे परेशान करनावन्द कर सकता है तो यहां पर यह उस से रिलेटिड है जिसमें कि आप यहां पर देखेंगे पिताजी ने बच्चे को चैताबनी दी है तो चैताबनी से बच्चा उन्हें परेशान करना बंद भी कर सकता है तो यह डारेक्ट फॉलो कर रहा है इसलिए यहाँ पर राइट अंसर सेकिंड फॉलो हो जाएगा नेक्ट कोश्चन है डूरंड कप किस खेल से संबंदे थे तो यहाँ पर आपको पता ही होगा कि खेल के आवार्ड या फिर खेल के जो कफ होते हैं वे आपको याद होना ही चाहिए जिसमें की केंडिडेट ने होकी दिया है और इसका राइट आंसर की बात की जाए तो जो रा को बड़मास रूल लगाना है नेक्ष्ट कोश्चिन थे बैरो मिटर का जो संबंद दवाफ से होगा तो आपको पता ही होगा कि बैरो मिटर की दारा दवाब मापा जाता है उसी प्रिकार सिसमोग्राफ का जो यूस किया जाता है वैभूकम्प की तीरवता को मापने के लि तो आपको पता ही है यहां चार ओफसंस दिये गए हैं जिसमें की सबसे खराब यानि की रोष्ट इसका राइट आंसर हो जाएगा इस परकार के यहां पर चार से पांच कोश्चन्स पूछे जा चुके हैं जैसे कि यहां पर चार मिनार का जो संबंद भारत से है यानि की चार मिनार भारत में हैं उसी परकार प्रामीड कहां पर है तो यहां पर सेम रिलेशन्स आपको इसमें खोजना रहता है तो आपको पता ही होगा कि जो प्रामीड है वह मिस्ट यानि की इजिप्ट देश में है तो राइट आंसर यहां पर इजिप्ट हो जाएगा से पड़ा है जिसमें की theory आपकी clear है तो आप इस questions को 10 second में answer दे सकते हैं जिसमें की right answer की बात करें तो यहाँ पर सामानतर होगा next questions मानफ सरीर में जेविक तद्वो का सही और अब रोही क्रम निमलेकित में से कौन सा होगा यानि की बढ़ते से घटते हुए क्रम में आपको यह बताना है अब रोही क्रम में की कौन सा यहाँ पर right answer होगा तो इस 4 options में से आप यहाँ पर देखेंगे बात की जाए तो यहाँ पर हमारे जो सरीर में जेविक तद्वो का सही क्रम है वह है oxygen, carbon, hydrogen, nitrogen, calcium और phosphorus कर सही क्रम होता है तो यहाँ पर candidate ने भी right answer चूज किया है निमलेकित में से कौन सी पुस्तक अंग्रे जी के लिए साहित्य अकादमी प्रुसकार जीतने के लिए चर्चा में थी बुक से related एक से दो question समय से पूछे ही जाते हैं यहाँ पर साहित्य अकादमी प्रुसकार जीतने की बात की जाए तो जो बुक है वह एन एरा आफ डर्कनेस बहुती प्रतिष्टेत बुक मानी जाती है जिसको साहित्य अकादमी प्रुसकार मिला है नेक्ट कोस्चन है नेमले खित में से किसे वाइड बिट्रियोल यानि की सपेद तूतिया के नाम से जाना जाता है तो यह भी एक एगीजी सा question है जिसमें कि आप सभी को पता ही होगा कि जो जिंक सेलफेड है उसे सपेद तूतिया यानि की वाइड विट्रियोल भी कहा जाता है नेक्ट कोस्चन से यहाँ पर सियाई से रिलेटिड है जिसमें चक्रवतिवयाज दिया गया है और समय गयात करने के लिए बोला जारा है बारसी क्रूप से सही हो जित 5% प्रतिवर्स के चक्रवतिवयाज की दर से 500 रुपे का मिस्स रधन कितने वर्सों में 551.25 रुपे हो जाएगा तो यहाँ पर एक से 50 तक की संख्याओं के कितने परतिसत में 11 का अंक एक या 9 होता है तो यहाँ पर एक से गौंटिंग इस्टार्ट करेंगे तो एक में 11 के अंक आ रहा है इसके बाद यहाँ पर 9 में आइक आ एक आ रहा है इसी परकार 41 and 49 तो यहाँ पर total count करेंगे तो 50 तक में total 10 वार एकाई का अंक 1 या 9 आ रहा है तो यहाँ पर total times 10 times यहाँ पर एकाई का अंक 1 या 9 आ आया है तो यहाँ पर 10 लिखेंगे total 50 संख्याओं में सारा है तो अकों में 50 into 100 तो जिससे कि आपका जो एकाई का अंक 30 में आ जाएगा तो यहाँ पर 50 से यहाँ पर 102 टाइमस के इंजेज 2 का multiply 10 में करेंगे तो यहाँ पर 20 परसेंट आ जाएगा तो यहाँ पर right answer की बात की जाए तो 20 परसेंट हो जाएगा और candidate ने यहाँ पर 25 चूस किया है next questions की बात की जाए तो यहाँ पर एक कक्षा की कुल संख्या का कितना प्रतिस्यत लड़के हैं यदि लड़कों का लड़कियों से अनुपात 14 अनुपात 11 है तो यहाँ पर आपसे अनुपात में दिया गया है 14 अनुपात 11 है यानि कि परसेंट की याद करने के लिए यहाँ पर 100 का मल्टिप्ला है 25 से यहाँ पर 100 पॉर टाइमस कैंसिल हो जाएगा और 14 पॉर जा 56 इस परकार से यहाँ पर आप राइट आंसर एक मिनिट के अंदर भी ले आ सकते हैं next questions यहाँ पर blood relations का questions पूछा गया है यहाँ पर इंटू का आर्थ inappropriate आप देखेंगे तो A, B का पती है यानि की K N का पती हो जाएगा यहाँ पर तो यहाँ पर इस परकार से यहाँ पर K आपको यहाँ लिखना है N यहाँ पर ऐसे लिखना है N पती पतनी है तो यहाँ पर double यहाँ पर single देंगे वह M की है अगर आप यह questions को आप easy solve पड़ पड़ के solve करेंगे तो यह easily solve हो जाते है next यहाँ पर M or L के बीच में divide का अंतर दिया है जो कि divide का तो यहाँ पर पिता है तो यहाँ पर M L का पिता है यानि की M यहाँ पर voice है तो यहाँ पर plus D note करेंगे और L का पिता है तो यहाँ पर L यहाँ पर आ जाएगा L का यहाँ पर हमको gender clear नहीं है तो यहाँ पर कुछ भी नहीं लिखेंगे questions यहाँ पर पूछए जा रहा है N का अल के साथ क्या सम्बंद है तो यहाँ पर दौनों के पिता एक है इसमें यहाँ पर minus C तीआ है N को तो यहाँ पर L का जै सांथ सम्बंद है वह बहन का हो जाएगा questions की बात की जाए तो यहाँ पर next questions maths का है जिसमें की एक काम जो नो दिनों में समाप्त हो सकता था वह तीन दिन पेले ही पूरा हो गया जब दस और बैक्तियों को काम में लगाया गया था उन बैक्तियों की संख्या ग्यात की जो जो मूल रूप से काम में लगे हुए थे यहांपर a कामान क्या होगा यूदी a कोश्टक में a b c का यहांपर 85 यूँ इसी पriminalकार b 96 c का यहांपर 108 दिया है यहांपर जो आनसर होगा है इसका 5 होगा ूइसी पिरकार यहांपर next question है दो आभाज संख्याओं में उनके लगउतम सामवर्ते 161 है तो उनके बर्गों में क् निश्ट तो यहाँ पर LCM HCF से यह questions है जिसमें कि आपको यहाँ पर LCM दिया गया है जो कि 161 है और यहाँ पर जो प्राइम नंबर्स का है यहाँ पर प्राइम नंबर्स का आप लगोतम सामगर तक यहाँ पर निकालेंगे तो 161 आपको पता चलेगा कि जो LCM है वह 23 और 7 संख्या का यहाँ पर LCM है जो कि 161 है अब उनके बर्गो का अंतर यानि कि यहाँ पर 23 का स्कॉर और 7 का स्कॉर यहाँ पर अंतर आपको पता करना है तो यहां पर 23 के स्कॉयर की बात करें तो यहां पर 23 का स्कॉयर होगा वह 529 होता है तो इसके बाद 7 का स्कॉयर 49 होता है तो आपको 2 से 30 तक minimum स्क्वार याद होने चाहिए तो यहाँ पर इन दोनों को माइनस में करेंगे तो जो डिफरेंस आता है वह यहाँ पर 480 आ जाएगा नेक्स्ट कोस्टन से 0,1,2,3 से 10 में आभाज संक्या अलग कीजिए तो यहाँ पर आपको स्रिफ प्राइम नंबर्स निकलने हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे जिनमें 0 से 10 तक प्राइम नंबर्स की बात की जाये तो यहाँ पर 0 नहीं है 1 भी नहीं है इसके अलावा पेल्नों की तरज्याओं का अनुपाद three is to five है उनके आतनों का अनुपाद throughout तो उनकी उचाईओं का अनुपात क्या होगा तो उचाईओं का जो अनुपात होता है वह अपोजिट हो जाएका जिसमें की 5 रेश्टि 3 हो जायगा यहीजी सा कोश्चन्स है next questions आकरती से related है जिसमें पूछा गया है कि कितने तिर्भूज है तो यहाँ पर आपको इस परिकार की जो आकरती होती है उसमें तिर्भूज काउंट करने के लिए total कुछ नहीं करना है जैसे कि यहाँ पर एक इस परिकार का आकरती है जिसमें कि आपको काउंट करने है कितने भाग है तो यहाँ पर total 4 parts हो रहा है तो 4 का multiply 2 से कर देंगे तो यहाँ पर जो total digit यानि की तिर्भूज की संख्या है वह 8 हो जाएगी इस परिकार की आकरती में यही एक 100 trick है इसके बाद यहाँ पर 2 संख्या है 3 to 4 के अनुपात में है बड़ी संख्या का एक तिहाई चोटी संख्या के एक तिहाई से 4 अधिक है चोटी संख्या कौन सी है तो यहाँ पर ratio से related 3 से 4 questions आपको करा दिये उसी परिकार से यहाँ पर यह questions का answer आप solve करेंगे तो यह next questions है किस भारती गेर सरकारी संख्याटन NGO को WHO दौरा वर्ल्ट नो टोवे को डे अवार्ट 2022 2020 से सम्मानित किया गया है तो यहाँ पर 4 NGO के नाम दिये गया है जिसमें कि 2000 का यह current affairs related questions है जिसमें कि आपको पता होगा की seeds उस समय 2020 में नो टोवे के डे अवार्ट से यहाँ पर सम्मानित किया गया था next question सयुक्त राष्ट दिवस प्रतिवर्स मनाया जाता है सयुक्त राष्ट दिवस की बात करें तो 24 अक्टूबर को यह अस्तिद्व में आया था यानि कि इसको 24 अक्टूबर को प्रतिवर्स यहां पर 44 multiply 44 4 times 4 दिया गया यानि कि 4444 इसी प्रकार 34 multiply 52 करेंगे तो यहां पर यह digit दी गई है और 81 into 46 का multiply यहां पर हमसे पूछा गया है तो यहां पर आप को देखेंगे 334 into 52 को किस प्रकार से लिखा गया है तो यहां पर जो 2nd वाला है उसका फर्स्ट डिजिट यहां पर लिखा गया है तो यहां पर हम बात करेंगे जएक टेजिए आटीवन माल्टिप्लाइ इस फकलब करेंगे तो जो ऊप्षन्स है. और 3 यहां पर लाश्ट में आ जाएगा तो यहां पर 8 आ जाएगा इस परकार से आप यहां पर solve करेंगे तो जो options है यहां पर 4168 यहां पर write हो जाएगा I hope आपको समझ में आया है next question से तो work and efficiency से यह question से जो कि जिसा question से यहां पर बानू और 4 को आपको दिया गया है 35 में करती है इसके अलावा अनू बानू और 4 यहां कि ABC इनको 17.5 में करती है तो इनका अनू का निकलना है तो यह BC का एक दिया है और ABC यानि कि यहां पर A ही extra है तो यहां पर आप देखेंगे एक extra आ रहा है यानि कि अनू की जो work efficiency है वह एक है और total work यहां पर 35 है तो 35 में efficiency का work कर दिवाइट देंगे तो यहां पर total day की संक्या 35 आ जाएगी आई होब आपको समझ में आया होगा यह easy सा questions है next question से यहां पर 20 km की रफ्तार दी गई है 2 घंटे 15 मिनिट में यह 9 km की दूरी तय करेगा और 18 km प्रती घंटे की रफ्तार से यहां पर डिवाइट करेंगे तो यह स्रीप मात्र में 30 मिनिट में यह दूरी तय कर लेगा तो यहां पर राइट आंसर 30 मिनिट हो जाएगा next question से संगाई महसब निमलिकित में से किस राज्य में मनाया जाता है तो आपको पता होगा कि यह मनीपूर मे सबसे पहले भासा के आधार पर राजयों कि मांगी गई थी तो उनकी जो मांग है वह उननीस सो चपन में स्विकृत कर ली गई थी तबी से भासा के आधार पर राजयों का पुनर अस्टार यहांपर 1956 हो जाएगा बेजनाथ समू के मंदिर भारत के किस राज्य में इस्तित है तो यह आपको पताई होगा कि उत्राखंड के जो मंदिर एक समू है वह बेजनाथ समू के मंदिर के नाम से भी पिरसित है तो यह राइट आंसर यहाँ पर उत्राखंड हो जाएगा नाव और धारा का यह easy सा questions है इसको आप वीडियो पोस्ट करकर ही questions को solve करें next questions की बात की जाए उप्रवराष्ट पती को पदच्युत करने की मांग प्रस्ताव की प्रकिरिया आरंब हो सकती है केवल तो आपको पता ही होगा कि जो उप्राष्ट पती है वह राजसवा का सदश होता है तो उनको उसके प्रस्ताव है वह राजसवा में इस्टार्ट होगी ना की लोगसवा में तो राइट आंसर यहाँ पर राजसवा हो जाएगा next question है पुश्ट के मादा भाग को क्या कहते हैं चार options आपको दिये गए हैं तो यहाँ पर इस्तरी केसर है वह पुरुष के मादा भाग को कहते हैं next questions में आपको के का मान ग्याद करना है यदि एक ब्रत चत्रवोज एवी सीडी की सभी चार भुजाओं को इस पर सकरता है तो एवी प्लस सीडी इस इकल टू आ जा रहा है एवी प्लस सीडी यानि की जो इधर है वह है यहाँ पर यह है तो इसी बराबर यहाँ पर क्या होगा तो इसी परकार से आप एडी प्लस बी सी को यहाँ पर बराबर में लिख सकते हैं next question से नेपोलियन बोनापार्ट किस के समराट थे तो आपको पता होगा यह जी सा question से नेपोलियन बोनापार्ट फ्रांस के समराट थे यहाँ पर जर्मन ने आंसर दिया है candidate ने तो यह wrong हो जाएगा next question स्टीजनिंग के है जो कि कतन है और निसकर से जिसमें एक पहस्ट कतन है कुछ आम संत्रे हैं तो यहाँ पर आम इस परकार से लिखेंगे और संत्रे इस परकार से जिसमें की यह पोश्टन से कुछ आम संत्रे हैं कथन है कोई भी संत्रा केला नहीं है तो केला और संत्रा का कोई भी यहाँ पर संबंद नहीं तो यहां पर केला यहां पर अलग हो जाएगा next question है कुछ केले save हैंट यहां पर को में जो केले हैं वैसे हो जाएंगे कुछी तो यह इतना save मानकर चलिएंग dizendo केला है तो सेवको Перв एपल से denote लिक तո यहां पर पूछा जा रहा है कुछ केला save नहीं है तो यहाँ पर केला और सेब का आप संबंद देख सकते हैं तो यहाँ पर फस्ट तो यहाँ पर रोंग हो जाएगा नेश्ट है कुछ आम केले हैं तो आम का यह फस्ट वाला है और केला यहाँ पर है तो इनमें कोई भी डारेक्ट संबंद यहाँ पर नहीं दिया गया है तो सेकिन वाला भी यहां पर रोंग हो जाएगा तीसरा है कोई केला संत्रा नहीं है तो यहां पर यह केला है और यह संत्रा है तो इसमें यहां पर हमको मना ही किया गया है कथन में कोई भी संत्रा केला नहीं है और यहां पर आप डायग्राम में भी देख सकते हैं तो यह त जाएगा चोथा है कोई भी संत्रा सेव नहीं है तो यह संत्रा है और यह यहां पर सेव है इन दोनों में संबंध हो भी सकते हैं नहीं भी हो सकते हैं बाकी इतना जो पोर्शन से एपल का वह संत्रा नहीं हो सकता है बाकी इस प्रकार से भी यह से भी बन सकता है तो इसमें हम क केवल निसकर्स तीन अनुसरन करता है कुछ चम्मच ग्लास हैं तो यहाँ पर पूछा जा रहा है निसकर्स में कुछ ग्लास प्लेटे हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे ग्लास के अंदर ही प्लेटे हैं तो यहाँ पर कुछ ग्लास भी प्लेट हो जाएगा और प्लेटे भी ग्लास हो जाएगा तो यह फस्ट वाला राइट है सेकिन है कुछ ग्लास चम्मच है तो यह इतना पॉर्टसंस आप देखेंगे जो ग्लास का है वह चम्मच भी हो सकता है तो यहाँ पर दोनों ही राइट हो जाएंगे तो जो आंसर बनेगा वह है निसकर्स एक और दो दोनों अनुसरन करते हैं सेवाल और कबक के बीच संबंद का एक उधारन है तो जो सेवाल यानि की एलगी और फंगी के जो बीच में संबंद होता है वैसे जी भी ता होता है तो यहाँ पर राइट आंसर से जी भी हो जाएगा इसी पर कथन और निसकर्स जो की नाइट्रोजन एक गेस है और इस चेंबर में नाइट्रोजन गेस है तो यहाँ पर फस्ट कथन को आप ध्यान से पढ़ेंगे नाइट्रोजन एक गेस है जो की होती ही है सेकिन में बोला जा रहा है इस चेंबर में गेस है तो इस दोनों कथन को आप मर्ज भी करेंगे तो जो निसकर्स है इस चेंबर में ना निकाला गया निसकर्ड संभवता सही है या फिर इसमें होने और ना होने की भी बात कर सकते हैं यानि की हो भी सकती नाइट्रोकरण केस और नहीं भी confirm नहीं है तो यहाँ पर संभवता सही है लगाएंगे और candidate ने यहाँ पर निश्चित रूफ से सही है यहाँ पर लगा दिया तो यह wrong हो जाएगा next question से coding decoding को यहाँ पर cool को यहाँ पर dqrp लिखा जा रहा है तो यहाँ पर आप difference निकालेंगे तो उसी परकार से sofa का यहाँ पर difference निकाल के सेम परकार से यहाँ पर इसको answer देना है इसमें कहा जा रहा है प्रीती पूर्वी की और 14 मीटर चली तो यहाँ पर मान के चली जो starting point है प्रीती का वह पूर्वे में 14 मीटर चली फिर वह वाईं और मुड़ी और 24 मीटर चली तो यहाँ पर वाईं और मुड़ी और 28 मीटर चली तो यहाँ पर 28 मीटर इस परकार से मान लीजे यह चली है फिर वह दाइं और मुड़ी यानि की दाइयां इसका यहां पर इस प्रकार हो जाएगा और 16 मीटर चली है इसके बाद अंतमे में दाइं मुड़ी और 14 मीटर चली तो यहां यह 16 चलने के बाद दाइयां इस प्रकार मुड़ कर 14 मीटर चलेंगी इसके बाद कहा जा रहा है शुरुआती बिंदू से किस दिसा में और कितने मीटर की दूरी पर है तो यहाँ पर जो starting point है वह यह है यहाँ से हम चारो दिसाओं के निकलेंगे तो यहाँ पर यह north हो जाएगा यह south, यह east और यह west तो यहाँ पर हम देखेंगे तो यह है अभी north में यहाँ पर 24 plus 16 यहाँ पर इधर चली हैं तो total 8 करेंगे तो 40 meter north की तरफ इसका right answer हो जाएगा यहाँ पर यदि x star y को x square plus y square minus x y लिखा जाता है तो यहाँ पर 9 star 11 का मान ग्यात करना है तो यहाँ पर आपको simply इसी method में यह 9 11 को put up करेंगे तो यहाँ पर 9 का square करेंगे तो 81 plus y का square करेंगे यानि 11 का square करेंगे तो 121 इसके बाद minus x into y यानि की 11 into 9 करेंगे तो यहाँ पर 99 आ जाएगा इसके बाद इन दोनों को 8 करेंगे तो यहाँ पर 202 और 202 में से 99 minus करेंगे तो जो answer है वह 103 यहाँ पर आ जाएगा next question से जैसे की सरिस्का का जो राजिस्तान में है वहीं राजाजी उत्राखंड में है और बांदीपूर जो है वहे करनाटक में है तो यहाँ पर तीनों ही राज और tiger reserve mail नहीं कर रहे हैं तो यहाँ पर none of these यानि की इन में से कोई नहीं right answer हो जाएगा यहाँ पर series का next question है जिसमें की आप 3, 9, 27, 81 तो यहाँ पर आप देखेंगे जो संख्या है फर्स्ट संख्या का multiply 3 में कर रहा है यहाँ इसे की 3 का multiply 3 है 9 का multiply 3 में करेंगे 27 और 27 में multiply 3 करेंगे तो 81 इसी परकार 81 में 3 का multiply करेंगे तो 3 और 8 3 जा 24 तो जो next चंख्या है by 243 हो जाएगा next question maths का है जिसमें की आप यहाँ पर देखेंगे यादि greater than का earth plus है तथा into का earth divided है तो यह equations आपको solve करनी है जैसे की 5 इसका earth plus है 50 इस परकार से जमा लेने के बाद यहाँ पर कोश्टक में है तो board mass rule से 20 हो जाएगा 20 के बाद divide में 4 करेंगे तो यह 5 हो जाएगा और 5 plus 120 करेंगे तो जो answer है वह 125 आ जाएगा तो इस परकार के यह easy questions होते है जिनको आपको solve करने रहते है next है chlorophyll सूरे के परकास की तरंग धेरे में से किस परकास को अफसोसित करती है तो यह थोड़ा सा tough questions आप बोल सकते है तो chlorophyll जो सूरे के परकास में से जो रंग होते हैं उस में से लाल और नीले रंग को अफसोसित करती है next questions है यदि A और B दो क्रामागत पूनांग हैं तो उनके महत्तम सामवर्ट तक ज्याद कीजिए consecutive इंडिक तो यहाँ पर A और B consecutive इंडिक्रेटर्स हैं तो इनका जो HCF है यानि के महत्तम सामवर्ट कि वह एक हो जाएगा किस राज्य सरकार ने हाल ही में नागरिकों के लिए बिविन सरकारी सेवां को घर घर पहुचाने के लिए जन सेवा नामक योजना सुरू की है तो यह 2020 का करन्ट अफेर्स है जिसमें की 2020 में करनाटक राज्य ने जन सेवा नामक योजना सुरू की थी जिसमें की नागरिकों के लिए जो सरकारी सीवां है वह सभी उनके घर घर तक पहुचा कर उनको उपलब्द कराई जाती थी यहाँ पर नेश्ट कोश्चन से पैनिसलिन की खोज किसने की थी तो यह कीजी सा कोश्चन है जिसमें की आपको पता ही होगा एलेक्सेंडर फ्लैमिंग के दौर अपैनिसलिन की खोज की गई थी राइट आंसर है नेश्ट कोश्चन है तो यह कोश्चन को आपको वीडियो पॉस करकर इसका आंसर सॉल्व करना है नेश्ट कोश्चन यहाँ पर रिजनिंग का है जिसमें एक्वेशन दी गई है और यहाँ पर इनका जो संबंद दिया गया है एनका संबंद यहाँ पर इंटू का है तो यह एक्वेशन आपको इस तरीके से जमानी है जैसे एक्वेशन को आपको बोर्ड मोस रूल के तोरह सॉल्व करना है जैसे कि यहाँ पर सबसे पहले हमको डिवाइड सॉल्व करना है तो 9 का डिवाइड यहाँ पर 63 में देंगे तो यहाँ पर 7 टाइम से यह कैंसिल हो जाएगा इसी परकार 15 में टू 7 करेंगे तो यहाँ पर 105 हो जाएगा मिडल में यहाँ पर प्लस है इसके बाद यहाँ पर माइनस 14 है तो यहाँ पर प्लस करेंगे तो 112 हो जाएगा और 112 में से 14 माइनस करेंगे तो 98 यहाँ पर राइट आंसर आजाएगा next question यहाँ पर simplifications है जिसमें कि आप देख सकते हैं यहाँ पर questions को आप solve करना आता है तो इस questions को आप solve कर सकते हैं जैसे कि यहाँ पर candidate ने skip किया है जैसे कि आपको लगता है कि questions में ज़्यादा time लगता है तो इसे questions को आप last में try करें next question यहाँ पर algebra से जिसमें कि आपको X square plus one account X square का मान यहाँ पर निकलना है जो कि आंसर यहाँ पर 1154 है नेश्ट कोश्चेंज है निमली कितमे से 2020 का पद्विभूशन आवार्ड प्राप्त करने वाला बैक्ती कौन है तो 2020 में पद्विभूशन MC Mericom को मिला था अगर आपको याद हो 2020 का Current Affairs से रिलेटेड यहाँ पर पूछ जा रहा है तो Current Affairs के यहाँ पर 4-5 कोश्चेंज आ गए है यह नेश्ट है पर सित्पुस्तक इंडिया विंग्स फ्रीडम के लेकक निमलिकित में से कौन है तो यह एक इजी सा कोश्चेंज है जिसमें कि आपको पता ही होगा कि इंडिया विंग्स फ्रीडम के लेकक मोलाना अब्दुलकलाम आजाद है जिने मिसाइल में इनके नाम से भी जाना जाता है नेक्स्ट कोश्चन है भारत के निमलिकित गवर्नर जर्नल में से कौन डॉक्ट्रिन ओफ लेफ्स पॉलिसी यानि कि व्यापकत सिध्धांत की नीती के लिए प्रसिद्ध है तो आपको पता ही होगा कि जो लाड़ डल होजी थे वह है डॉक्ट्रिन ओफ लेफ्स पॉलिसी यानि की यानि की अपने राज्य की सीमाओं को बढ़ाते रहते थे जैसे की राजा का अगर लड़का नहीं होता है तो उस राजा के अंतरगत में जितना भी एरिया राज्य में आता था वैसा भी राज्य उसके लाड़ डल होजी के अंग्रेजों के सासन में आ जाता था त तो यहां फिर नेक्ट क्योंट्टम 오른 तो यहां पर आपको पता है कि वर्णर हाई जैन वरगन के द्वारा अपर किपल घ्रवलेके नहीं 9 मत्त की नहीं है तो यह फूर्म से यह रिलेटेड इस रोकेटर भी इसका फूल मुद्धा है निज्ट को चुनिए जहाँ पर आपको दिया है डाकिया नर्स डॉक्टर और कंपॉडर तो यह पर आप इसली से बता सकते है नर्स डॉक्टर और कं पाउंडर उस्पिटल से रिलेटड हैं जब जो कि यहां पर 21 रुपए आएगा और केंडिडेट ने इतना easy questions गलत कर दिया है जो कि यहां पर 10 मार के आए हैं next है भारती रुपए को मुकाबले किस मुद्रा की बिनी में अधर सबसे अधिक है युएस के डॉलर का जो है एक डॉलर का 80 रुपए है वहीं अभी बात की जाए तो यहां पर केंडिडेट ने अमेरिकी डॉलर मारा है तो उसको अमेरिकी डॉलर का ही knowledge होगा जबकि अभी कुवेती दिनार की बात की जाए तो यहां पर कुवेती दिनार इन चारों है राइट आंसर कुवेती दिनार हो जाएगा यहां पर केंडिडेट ने 30% प्राप्त किया है जिसके बाद अगर वो 25 अंकोल ला जाता तो पास हो जाता जबकि यहां पर 44% यह लाया है केंडिडेट इसके अलावा जो पासिंग मार्क से कितना एक्स्टर ले गया है तो यह यहां पर अधिकतम मांक हम प्राप्त कर सकते हैं जैसे कि 72 जब 14 75 जब 35 2 से यहां पर 50 और 50 multiply 5 करेंगे तो यहां पर 250 यहां पर इसका अधिकतम मांक हो जाएगा तो right answer यहां पर 250 हो जाएगा I hope आपको समझ में आया होगा और आप इसे questions को easily solve कर सकते हैं जिसमें कि candidate ने 150 लिखा गया है जैसे कि यहां पर ABC का opposite आपको पता ही होगा कि ZYX होता है जबकि DEF का यह दिया है उसी तरह RU को कैसे लिखा जाएगा तो यहां पर एक opposite Z होता है और R का opposite I इस प्रिकार से यहां पर opposite लिखेंगे तो ZITFB यहां पर right answer हो जाएगा next है एक निश्चित code में आने की coding recording का दूसरा questions है जिसमें कि आप देख C plus 1 कर दिया D इसके अलावा यहां पर U से plus T minus कर दिया A इसके अलावा फिर plus कर दिया तो यहां पर plus 1 minus 1 चल रहा है series में तो इसी तरीके से F में plus 1 करेंगे तो G आ जाएगा इसके लावा R में से minus 1 करेंगे तो में क्यों आ जाएगा इस परिकार से पूरा plus minus करके solve करेंगे तो यह G Q P by FM यहां पर राइट आंसर हो जाएगा next question से यहां पर when diagram बनाना है जिसमें कि आपको दिया है कपड़े सट और ताला तो यहां पर आपको easily से यह बना सकते है when diagram में कपड़े हो जाएगे और कपड़े के अंदर ही सट हो जाएगी इसके लावा ताला अलग हो जाएगा तो इस प्रिकार से जो diagram बन रहा है वह यहां पर आप देख सकते हैं तो right answer की बात की जाए तो यहां पर वह right answer होगा next है AAPSO का बिस्तार क्या है तो यहां पर full form से related यह तीसरा question से जिसमें कि आप देख सकते है Afro-Asian People's Solidary Organizations यहां पर right answer हो जाएगा और candidate ने यहां पर wrong answer चूज किया है next है इन में से कौन सा 80% के बरावर नहीं है यहां पर options की बात की जाए तो यहां पर आप देखेंगे यह 80% है इसके अलावा यह भी 80% है तो आपको percentage आती है तो यह आपके लिए जी सा question होगा जिसमें कि आप यहां पर देखेंगे 0.08 यहां पर 80% नहीं है जल बलकि 8% है तो यह अलग हो जाएगा वाकि सभी 80% है इसके अलावा इन में से कौन से कथन गलत है तो यहां पर 4 कथन दिये गए हैं होता है तो यह wrong हो जाएगा क्योंकि आप सभी को पता ही होगा कि से आवाज यानि की को प्राइम जो नंबर्स होते हैं उसमें MCF यानि की HCF होता ही है मायत्तम सामवड़ता है कि तो यह यहां पर wrong हो जाएगा नेश्ट कोश्चन है निमलिखित में से कौन सा संगठन महारतने की स्रेणी से है तो आपको पता ही होगा कि जो भारत Petroleum Corporation Limited है BPCL वह है महारतने कंपनी है जबकि वाकि जो दिये गए कंपनी है वह है महारतने की स्रेणियों में नहीं आती है नेश्ट कोश्चन से खेल के माध्यम से सिक्षा संसकर्ती विकास और सांती को बढ़ावा देने वाले व्यक्तियों को निमलिखित में से किस सम्मानित किया जाता है आंसर की बात की जाए तो इसको Olympic Laurel कहा जाता है जिसमें की खेल के माध्यम से सिक्षा संस्करती विकास और सांती को बढ़ावा दिया जाता है तो राइट आंसर यहाँ पर Olympic Laurel हो जाएगा, नेश्ट है यहाँ पर आपको प्रशन पूछा गया है A के कितने बच्चे हैं जिसके अलावर यहाँ पर कथन दिया है जिसके आपको ग्याद करना है कि A के कितने बच्चे हैं तो यहाँ पर फ़र्ष्ट कथन आप पढ़ेंगे तो A, A की पुत्री है तो यह A, A मान के चलिए E की पुत्री है तो इसका S का gender clear है आप देखेंगे U और QS के भाई हैं तो यहाँ पर यह दोनों का gender clear है लड़के हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यह दोनों कथनों के दोरा हम निकाल सकते हैं कि A के कितने बच्चे हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Q, S और U, A के पुत्र पुत्रियां हो जाएंगे तो दोनों कथंस के दोरा हम यहाँ पर यह ग्यात कर सकते हैं तो राइट आंसर होगा दोनों यानि की प्रशन के उत्तर देने के लिए कथं 1 और कथं 2 नो पर यापते हैं Next questions यहाँ पर reasoning का है जिसमें आप देख सकते हैं एक प्रशन पूछा गया है बीना मीना से बड़ी है और स्वाती कवीता से छोटी है तो यहाँ पर आपको इनका एक सीरीज वना कर यहाँ पर यह दो कथं दिये हैं उन सुभी को solve करना है जिसे कि यहाँ पर आंसर की बात की जाए तो यहाँ पर जो आंसर दिया है वह है प्रशन का उतर देने के लिए कथं 2 अकेले परयाप्त है जबकि कथं 1 अकेले परयाप् next question यहाँ पर reasoning से है जिसमें कि आपको यहाँ पर 4-6 चात्र दिये गए हैं और 6 अलग-अलग विशो का अध्यन कर रहे हैं तो इस दोनों को आपको यहाँ पर 5 statement दिये गए हैं इन statement के दोरह यहाँ पर आपको उनको series wise बिठाना है जिसमें कि next question उसी से संबन्दित यहाँ पर भी है जिसमें कि यहाँ पर 5 मित्र हैं इसके अलावा अलग-अलग इनके पास वाइक हैं तो यहाँ पर 5 statement भी दिये गए हैं एक-एक number की question है जिसमें कि time ज़्यादा लगता है तो इसको भी आप लाश्ट में अटेंड करेंगे इस परकार के questions next question यहाँ पर maths का है जिसमें कि गोले से related यहाँ पर questions है next question series से है जिसमें कि आपको series पूरा करना है जिसमें कि गली सब्द किस खेल से संबन्द ने थे तो आपको यह पता ही होगा easy से question है जो गली सब्द है वह किर्केट में यूज किया जाता है जो कि fielding करते समय गली में एक filters लगाए जाता है next question है एक मेगा वाइट के बरावर है तो यहाँ पर एक मेगा वाइट एक हजार चोविस किलो वैट के बरावर होता है right answer यह हो जाएगा next question यहाँ पर है यदि 11 अनुपाद 14 है तो बरावर 55 अनुपाद X तो X का मान यहाँ पर आपको ग्याद करना है तो यहाँ पर जो answer दिया गया है वह 70 है next question से यहाँ पर फिर मेट से जिसमें कि यह दिया गया है एक बरताकार रिंग की आंत्रिक और बाहरी परिधी क्रम सब 22 सेंटीमेटर और चबाली से है तो रिंग की मोटा ही कितनी होगी तो यहाँ पर candidate ने wrong answer दिया है जो की right answer 3.5 सेंटीमेटर होगा next है मस्तिस्क का सबसे बड़ा हिस्सा कौन सा है तो यह कुछ हट के question है जिसे कि आपको पता होगा कि आंदर प्रदेस का जो राज्य पुस्प है वह है चमेली है जबकि यहाँ पर candidate ने wrong answer चूज किया है वो fox tail orchid चूज किया है जबकि right answer चमेली है तो इस परकार के भी questions पूछे जाते है नेक्ट questions यहाँ पर sign को exchange कर दिया गया है और यहाँ पर जो statement दिया गया है उसको यहाँ पर solve करना है तो यहाँ पर right answer 3 आ जाएगा इसी परकार से यहाँ पर यह यह नेक्ट questions यहाँ पर reasoning का डारेक्शन से है जिसमें कि आपको दिया गया है यहाँ पर 90 degree anti clock device और 135 clock device गुम रहा है तो 135 clock device में से आपको 90 anti clock device माइनस कर देंगे तो यहाँ पर 45 clock device आपको move करना है तो जो आपका right answer हो जाएगा वह उत्तर पस्चिम हो जाएगा next questions है एक upgrade की अबधी निमलिकेट में से किस पर निर्वर नहीं करती है तो यह कुछ questions हट हट के पूछे गए है regular questions नहीं होते है तो इनमें कुछ परकार की समश्चा आपको आ सकती है तो right answer यहाँ पर upgrade के द्रव इमाने पर जो upgrade की अबधी होती है वह निर्वर नहीं करती है तो जबकि candidate नहीं यहाँ पर upgrade की उचाई मारी है next questions यहाँ पर फिर यहाँ दिया गया है कि 16,000 रोपे 4% बारसिक दर्से चक्रवधी व्याज में सही उजित होता है तो यहाँ पर CI का यह next questions है इसको भी आपको solve करना है next questions यहाँ पर reasoning का है जिसमें आपको blood relation solve करना है उसी परिकार से कि यहाँ पर second questions भी reasoning का है जिसमें भी आपको blood relations खोजना है next questions है निमले कितमे से किसका सबसे बड़ा उतपादक और निरियातक है भारत तो यहाँ पर candidate ने चाय चूज किया है तो यहाँ पर चाय का तो उतपादक है लेकिन उभोकता भी बहुत बड़े है तो यहाँ पर निरियात में यह questions गलत हो जाएगा जबकि अभरक की बात करें तो अभरक में भारत सबसे बड़ा उतपादक और सबसे बड़ा निरियातक भी है तो यहाँ पर right answer अभरक हो जाएगा नेक्ष्ट है असम के मुख्य मंतरी कौन है तो 2020 में असम के जो मुख्य मंतरी थे वह सरवारंद सोने वाल जी थे तो यहाँ पर right answer हो जाएगा नेक्ष्ट है न्यूजलेंड के प्रधान मंतरी कौन है तो 2020 में जैसिका केंट लौरेंट अर्डन यानि की जैसिका अर्डन थी जो की ही न्यूजलेंड की 2020 में प्रधान मंतरी थी तो यहाँ पर hundred questions complete हो गए हैं इसमें आप कितना score कर रहे हैं वह भी आप मुझे comment box में वताएं और cut-up की बात की जाये तो यहाँ पर GDC में जो cut-ups गई थी वह 75 प्लस गई थी अगर आपके 75 प्लस scores कर रहे हैं तो आप बहुत अच्छे तैयारी किये हुए हैं अगर आप 70 या उसकी आसपास हैं तो आपको और भी मेनद करने की जरूरत है तो I hope आप सभी को ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब रेलवे तक और वीडियो को लाइक सेर जरूर करें इसके अलाबा आपको next वीडियो की subject पे चाहिए वेवी आप मुझे comment box में बता सकते हैं तो मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद